तो दोस्तों आप सभी का UPSC prelims test series 2023 में स्वागत है। आज है ECONOMY, indianeconomy का टेस्ट नंबर टू जो यूपीएससी प्रीलिम्स को देखते हुए हमने चालू किया है। इसका फर्स्ट हो चुका है। इसके अलावा बात करें, ये टेस्ट फर्स्ट है, टेस्ट फर्स्ट का पार्ट टू है, जिसमें हम ये पांच टॉपिक कवर कर रहे हैं, यानी basic of Indian economy and national income के बारे में, और economic growth and development, planning, inflation, इसके अलावा एग्रीकल्चर। यानी ये जो है बाइलिंगुअल है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिलेगा। और हंड्रेड क्वेश्चन पूरा होने के बाद इसकी पीडीएफ जो है आपको हमारे telegram channel studyon IAS पर मिल जाएगी। आप यहाँ से स्कैन कर सकते हैं या फिर सर्च कर सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स लिंक्स हैं उसके आप देख सकते हैं। इसके अलावा बता दें टोटल सभी सब्जेक्ट की पाँच से छः हज़ार क्वेश्चन की ये टेस्ट सीरीज है UPSC Prelims 2023 को देखते हुए। इसके अलावा बता दें लगभग 200 से ऊपर क्वेश्चन हमने POLITY के सॉल्व कर लिए हैं, GEOGRAPHY के भी क्वेश्चन जो है 200 के लगभग सॉल्व कर लिए हैं। इसके अलावा हिस्ट्री में MODERN HISTORY चल रही है, ANCIENT HISTORY चल रही है, एनवायरनमेंट इकोलॉजी चल रही है, और इसके अलावा हम बात करें तो हम ECONOMY पढ़ ही रहे हैं। इसमें प्रोसेस ये है कि हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट होने के बाद आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में अलग अलग व्याख्या के साथ हमारे telegram चैनल पर पीडीएफ मिलती है, और इसके अलावा जो भी लेक्चर होगा उसकी पीडीएफ हमारे telegram चैनल पर मिलती है। तो इसके पहले पार्ट फर्स्ट में वन से ट्वेंटी क्वेश्चन सॉल्व कर लिया है। अब अगर आपको टेस्ट थोड़ा सा भी पसंद आ रहा हो तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करिए और लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि जब सबसे पहले अपडेट आपको मिल सके। तो चलिए टेस्ट की शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को देखते हैं। ट्वेंटी वन में पूछा है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, consider the following statement. Option एक दिया, भारत में सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय सभी प्रकार की मुद्रास्फीति को मापता है। इसके अलावा ऑप्शन दो दिया है, मुख्य रूप से केवल उपभोक्ता मूल्य सूचकांक यानी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स द्वारा मुद्रास्फीति को मापा जाता है। कौन सा ऑप्शन सही है? इसमें देखेंगे सही की बात करें तो दोनों ऑप्शन सही है। आपने इसके पहले देखा होगा, अगर ऑप्शन दो की बात करें तो जब भारत में इन्फ्लेशन को मापने की बात करें तो डब्ल्यूपीआई और सीपीआई यानी होल प्राइस इंडेक्स और सीपीआई दोनों के द्वारा जो है इन्फ्लेशन को मापा जाता है। सीपीआई वस्तुओं और सेवाओं जैसे भोजन, चिकित्सा देखभाल, शिक्षा, इलेक्ट्रॉनिक्स आदि की कीमत की अंतर की गणना करता है, जिसे भारतीय उपभोक्ता उपयोग के लिए खरीदते हैं। यानी सीपीआई में वो वस्तुएं शामिल हैं जो एक समय के साथ फ्लक्चुएट करती रहती हैं। ठीक है, इस प्रकार ऑप्शन दो भी गलत है। और अगर बात करें इस ऑप्शन एक की तो भारत में सांख्यिकी एवं कार्यान्वयन मंत्रालय सभी प्रकार के मुद्रास्फीति को नहीं मापता। उदाहरण के लिए औद्योगिक श्रमिकों यानी इंडस्ट्रियल वर्कर्स आईडब्ल्यू खेतिहर मजदूरों और ग्रामीण मजदूरों के लिए सीपीआई को श्रम रोजगार मंत्रालय द्वारा मापा जाता है तथा डब्ल्यूपीआई वाणिज्यिक उद्योग मंत्रालय में आर्थिक सलाहकार द्वारा प्रकाशित किया जाता है। तो सभी प्रकार के इन्फ्लेशन को ये नहीं मापता। इस प्रकार दोनों ऑप्शन गलत है, ऑप्शन डी सही है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 22 में पूछा है दोस्तों, फसल की सघनता के संदर्भ में यानी क्रॉप इंटेंसिटी के संदर्भ में आपको कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, उसके बारे में आपको इसमें सही ऑप्शन चूज करना है। ऑप्शन ए का यह एक कृषि वर्ष के दौरान एक ही खेत में एक ही खेत में से कई फसलें उगाने को संदर्भित करता है फसल इंटेंसिटी यानी फसल सघनता। ऑप्शन दो को दिया है सकल फसल यानी ग्रॉस क्रॉप्ड की बात किया है, क्षेत्र फसल सघनता की गणना के एक कारक है। तो इसमें क्रॉप इंटेंसिटी के बारे में आपको बताना है। अगर बात करें ऑप्शन एक फसल सघनता की, तो फसल सघनता का मतलब क्या होता है सबसे पहले ये समझ लेते हैं। क्रॉप इंटेंसिटी का मतलब होता है एक कृषि वर्ष में एक ही खेत में कई फसलें उगाने से है, इसे क्रॉप इंटेंसिटी कहते हैं। विश्व के औसत 11% की तुलना में भारत का लगभग 51% भौगोलिक क्षेत्र पहले से ही खेती के अधीन है। वर्तमान फसल सघनता के 136% में स्वतंत्रता के बाद केवल 25% की वृद्धि दर्ज की गई है। तो आपको समझ में आ गया, ये ऑप्शन सही है। एक ही वर्ष के दौरान एक ही खेत में कई फसलें के उगाने को क्या क्रॉप इंटेंसिटी कहते हैं। ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो भी सही है। फसल की सघनता की गणना अगर बात करें कैसे की जाती है, तो इसको जो है गणना करने के लिए सकल फसल क्षेत्र, सकल फसल क्षेत्र अपॉन शुद्ध बोया गया क्षेत्र, शुद्ध बोया गया क्षेत्र गुणे सौ, इस आधार पर इसकी सघनता नापी जाती है। यानी सकल फसल क्षेत्र एक विशेष वर्ष में एक बार या एक से अधिक बार बोए गए कुल क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करता है, अर्थात एक वर्ष में जितनी बार बुआई होती है उतनी बार क्षेत्रफल की गणना की जाती है। इस कुल क्षेत्रफल को कुल फसली क्षेत्र या कुल बोया गया क्षेत्र भी कहा जाता है। शुद्ध बोया गया क्षेत्र जो है बोए गए क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करता है। इस प्रकार ऑप्शन दो भी सही है, यानी ऑप्शन सी सही है, एक और दो। अब बात करें क्वेश्चन नंबर 23 में, इसमें भारत के कृषि के संदर्भ में निम्नलिखित कथन दिया गया है। ऑप्शन एक दिया है देश के विभिन्न हिस्सों में खरीफ फसलों की बुआई मानसून की शुरुआत के साथ होती है। ऑप्शन दो दिया है केरल में फूलों की बारिश काफ़ी और चाय जैसे बागानों फसलों की पुष्पन के लिए जिम्मेदार है, यानी ब्लॉसम की बात की, ब्लॉसम शॉवर की बात किया है। हिंदी, आप हिंदी में पढ़ेंगे तो आपको दिक्कत हो जाएगी, इंग्लिश में अक्सर क्वेश्चन आता है, ये इसका रेडीमेड वर्ड ब्लॉसम शॉवर लिखा जाता है। तो उसके अलावा ऑप्शन तीन अनुचित ड्रिप सिंचाई का संस्थापन अक्सर खराब जड़ विकास का जो है डेवलपमेंट में होता है।
ड्रिप, अनुचित ड्रिप सिंचाई के कारण। इसका इंग्लिश भी आप देख लीजिएगा। अगर इसमें बात करें इसमें कौन सा ऑप्शन जो है सही है, इसकी बात करें तो ऑप्शन एक देखेंगे, खरीफ फसलों को वर्ष के मौसम की शुरुआत में बोया जाता है, इसे मानसून फसल भी कहा जाता है। ठीक है, इन फसलों की बुआई मई के अंत से जून के शुरुआत तक मौसम के प्रारंभ में की जाती है और अक्टूबर से शुरू होने वाली मानसूनी बारिश के बाद काटी जाती है। खरीफ फसलों में क्या क्या आता है? खरीफ फसलों में चावल आता है, इसके अलावा बताएं मक्का आता है और ज्वार, इसके बाद बाजरा, सोयाबीन, मूंगफली, तिलहन जैसी फसलें और इसके साथ कपास भी खरीफ फसलों में आता है। तो इस प्रकार इसमें ऑप्शन एक सही है। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो सही है, यानी ब्लॉसम शावर जो होता है, यानी उसे आम्र फुहार या आम्र वर्षा या ब्लॉसम फुहार शावर भी कहते हैं, जो प्री मानसून की घटना होती है। इसे एक बोलचाल भाषा के लिए ये सब बोला जाता है। यह मुख्य रूप से मार्च से मई के महीनों के दौरान यानी भारत में मानसून के आगमन से पहले होती है। इन्हें अप्रैल वर्षा भी कहा जाता है। केरल में फूलों की बारिश यानी ब्लॉसम शावर जो है काफ़ी चाय जैसे बगाने फसलों के पकने में मदद करता है, तो ये भी सही है। ऑप्शन तीन की बात करें, तीन भी सही है क्योंकि अनुचित ड्रिप सिंचाई के कारण क्या अक्सर खराब जो रूट होती है उनका डेवलपमेंट होता है। ठीक है, तो इसमें जो है तीनों ऑप्शन सही है। तो मैंने खरीफ बता दिया, अब रबी, रबी में क्या आता है, खरीफ क्रॉप में ये आता है, रबी क्रॉप में ये आता है, इसकी मैंने बता ही दिया है। यहाँ पर आप देख लेते हैं मेजर खरीफ क्रॉप्स कौन से हैं। ठीक है, उसमें जो है फसल और वेजिटेबल्स की बात किया गया है, मेजर रबी और खरीफ की डिटेल दी गई, आप यहाँ से देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की बात करें, एमएसपी की बात कर रहा है। एमएसपी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन एक है, यह कृषि लागत और मूल्य आयोग की सिफारिश पर आधारित है। ऑप्शन दो, गन्ने के लिए दिया गया एमएसपी देश में सबसे ज़्यादा है। ऑप्शन तीन, एमएसपी की घोषणा भारत सरकार द्वारा कटाई के मौसम के शुरुआती से की जाती है। इसमें कौन सा ऑप्शन गलत है? आप इसमें अगर देखेंगे, आप जो है ऑप्शन दो देखेंगे, गन्ने में एमएसपी का उपयोग नहीं किया जाता। ठीक है, गन्ना उद्योग के पुनर्गठन की अगर बताएं रंगराजन समिति की रिपोर्ट पर आधारित है। उचित और लाभकारी मूल्य यानी एफआरपी द्वारा जो है गन्ने का देखेंगे चीनी मिलों द्वारा किसानों को दिया जाता है। एफआरपी द्वारा जो है कृषि लागत और मूल्य आयोग द्वारा ये तय किया जाता है, न कि एमएसपी द्वारा। तो इस प्रकार ऑप्शन दो गलत हो जाएगा। तो दो दो जिसमें है वो ऑप्शन जो है इसके हिसाब से सही होगा। बहरहाल देख लेते हैं ऑप्शन तीन की बात करें तो भारत सरकार द्वारा लगभग चौबीस वस्तुओं की बुआई के मौसम की शुरुआती एमएसपी की घोषणा की जाती है ताकि किसानों को पूंजी निवेश, फसल सुधार के लिए कई तकनीकों, नई तकनीकों को अपनाने में आदि के लिए प्रेरित किया जा सके। इस प्रकार ऑप्शन तीन भी गलत है। और उसके ऑप्शन एक की बात करें, ऑप्शन एक सही है, यानी एमएसपी जो होता है कृषि लागत मूल्य आयोग की सिफारिश के आधार पर कृषि सहकारिता विभाग भारत सरकार बाईस फसलों की बुआई के लिए मौसम से पहले न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है घोषित करता है।
अगर एमएसपी कृषि लागत और मूल्य आयोग की बात करें, सिफारिश पर साल में दो बार तय किया जाता है, जो एक वैधानिक निकाय है और खरीफ और रबी की फसलों की कीमतें अलग अलग रिपोर्ट प्रस्तुत करता है। तो इस प्रकार इसमें कौन सा दो और तीन जो है गलत है, यानी ऑप्शन सी सही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखें, भारत में संविदा कृषि यानी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की बात कर रहा है के संदर्भ में विचार कीजिए। ऑप्शन एक, मॉडल एमएसपी अधिनियम 2003 अनुबंध खेती के लिए प्रविष्ट विशिष्ट प्रावधान करता है, प्रदान करता है। ऑप्शन दो है, यह क्रय के एकाधिकार की स्थिति पैदा कर सकता है। ऑप्शन तीन है, अनुबंध कृषि के माध्यम से कृषि में निजी निवेश को बढ़ाया जा सकता है। कौन सा सही है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के आधार पर इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? तो इसमें ऑप्शन एक देखेंगे, ऑप्शन एक सही है, ठीक है। भारत में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को भारतीय अनुबंध अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के तहत विनियमित किया जाता है। इसके अलावा मॉडल एमएसपी कृषि उत्पाद बाजार समिति अधिनियम 2003 अनुबंध खेती के लिए विशिष्ट प्रावधान करता है, जैसे कृषि अनुबंध प्रायोजक का अनिवार्य पंजीकरण और विवाद निपटान सिस्टम है। ऑप्शन दो की बात करें, ये भी सही है। क्रय का एकाधिकार एक एकल खरीदार के प्रभुत्व वाले बाजार को संदर्भित करता है। क्रय के एकाधिकार में एक एकल खरीदार के पास आमतौर पर एक नियंत्रित लाभ होता है जो इसके उपभोग और मूल्य स्तर को नीचे ले जाता है। क्रय के एकाधिकार आमतौर पर थोक विक्रेताओं की कीमतों और भुगतान मजदूरी में लाभ कर, अनुभव करते हैं। तो इस प्रकार देखेंगे इसमें ये भी सही है, ऑप्शन तीन भी सही है, यानी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग एक इकोसिस्टम को बढ़ावा देती है जहां किसान और व्यापारी बाधा मुक्त व्यापार कर सकते हैं, ठीक है, और इसमें जो है निजी निवेश को बढ़ाया जा सकता है। तो इसमें देखेंगे कौन सा ऑप्शन सही है, यानी उपरोक्त में से सभी एक दो तीन तीनों सही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स को देखते हैं, फर्टिलाइजर के बारे में इससे पूछा है, फर्टिलाइजर के संदर्भ में पूछा है। ऑप्शन एक, नाइट्रोजन की धीमी गति से निकलने के कारण नीम लेपित यूरिया की नाइट्रोजन उपयोग क्षमता बढ़ जाती है। ऑप्शन दो, फोर्टिफिकेशन फोर्टिगेशन के परिणाम स्वरूप फसलों द्वारा उर्वरकों को अधिक अवशोषण होता है। ऑप्शन तीन, वर्तमान में यूरिया के मामले में भारत हंड्रेड परसेंट आयात पर निर्भर। निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन एक की बात करें, ऑप्शन एक सही है, क्योंकि नीम के बीज के तेल से लेपित यूरिया को नीम लेपित यूरिया कहा जाता है, ठीक है। आपने अगर गांव में रहे होंगे तो पहले के टाइम में क्या होता था, नीम की जो गोदी कहा जाता है हम लोग गांव में, तो नीम की गोदी का तेल जो है निकाला जाता था, तो वो लोग कुछ पीते थे, उस शरीर के लिए भी लाभदायक होता था और लगाते भी थे। तो नीम के बीज से तेल के लेपित यूरिया नीम लेपित यूरिया कहा जाता है। उर्वरक विभाग ने सभी घरेलू उत्पादकों के लिए नीम लेपित यूरिया के रूप में शत प्रतिशत यूरिया उत्पादन करना अनिवार्य कर दिया है। तो इस प्रकार देखेंगे यूरिया का अधिक क्रमिक निर्गमन की बात करें तो पौधों को अधिक पोषक तत्व प्राप्त करने में मदद करता है, जिसके परिणामस्वरूप अधिक पैदावार होती है। तो ऑप्शन जो है यानी नाइट्रोजन की गति धीमी गति से निकलने के कारण निम्न लेपित यूरिया नाइट्रोजन का उपयोग की क्षमता बढ़ाती है। ठीक है, नाइट्रोजनीकरण। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो भी सही है, यानी फर्टिगेशन उर्वरक विनियोग की एक विधि है जिसमें ड्रिप सिस्टम द्वारा सिंचाई में के पानी में उर्वरक को शामिल किया जाता है। इस प्रणाली के में सिंचाई के उर्वरक घोल समान रूप से वितरित हो जाता है। ठीक है, इससे क्या होता है, फसलों को द्वारा उर्वरकों का अधिक अवशोषण होता है। ऑप्शन तीन की बात करें तो तीन गलत है। भारत में भारत के फॉस्फेटिक तथा पोटैसिक और यूरिया का शुद्ध आयातक है। यूरिया वैधानिक मूल्य नियंत्रण के तहत एकमात्र उर्वरक है और राज्य व्यापारिक उद्यमों के माध्यम से प्रत्यक्ष कृषि उपयोग के लिए इसके आयात की अनुमति है। भारत में अगर बात करें भारत की, तो भारत का आयात, भारत पर आयात निर्भरता यूरिया की हमारी आवश्यकता का पच्चीस प्रतिशत है। फॉस्फेट के मामले में नाइन्टी और हंड्रेड परसेंट पोटास के मामले में है। ठीक है, भारत के मामले में यहाँ हंड्रेड परसेंट दिया है, हंड्रेड परसेंट किस में है, पोटास के मामले में। फास्फेट के मामले में अगर देखेंगे तो जो है नाइन्टी परसेंट है, यूरिया के मामले में क्या है, ट्वेंटी फाइव परसेंट है। तो ये भी गलत है। तो इसमें जो है आ, कौन सा ऑप्शन सही है पूछा है, तो ऑप्शन ए देखेंगे, एक और दो सही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन को देखते हैं दोस्तों, ये भी यूरिया के बारे में है। यूरिया की एमआरपी भारत सरकार द्वारा वैधानिक रूप से तय की जाती है। ऑप्शन दो, यूरिया पोषक तत्व आधारित सब्सिडी योजना के अंतर्गत आता है। ऑप्शन तीन, मिट्टी में यूरिया को अमोनिया बदलने में काफ़ी समय लगता है। कौन सा ऑप्शन गलत है? तो यूरिया की एमआरपी की बात करें तो ये भारत सरकार द्वारा तय की जाती है, तो बात सही है। अगर उर्वरकों के लिए पोषक तत्व आधारित सब्सिडी की बात करें तो कार्यक्रम दो हज़ार दस में शुरू किया गया। इस योजना के तहत यूरिया के अलावा प्रत्येक सोपान यानी ग्रेड पर वार्षिक आधार पर तय की गई सब्सिडी की एक निश्चित राशि यूरिया के आधार पर प्रदान की जाती है। तो सब्सिडी को उत्पादों के बजाय पोषक तत्वों की संरचना में जोड़ने की परिकल्पना की थी, जिसके परिणामस्वरूप संतुलित निषेचन हो सके। तो ये भी, ये ऑप्शन गलत है। यूरिया पोषक तत्व आधारित सब्सिडी योजना के अंतर्गत आता है, ये ऑप्शन गलत है, सब्सिडी योजना के अंतर्गत नहीं आता है। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन जो है गलत है, क्योंकि यूरिया उर्वरक पौधों को हरी पत्तेदार वृद्धि को बढ़ावा देने और पौधों के संघन पौधों को सघन दिखने के लिए नाइट्रोजन प्रदान करते हैं। यूरिया पौधों के प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में भी सहायता करता है, क्योंकि नाइट्रोजन सामग्री अधिक है और मिट्टी में आसानी से अमोनियम परिवर्तित हो जाती है। यूरिया सबसे अधिक केंद्रीकृत नाइट्रोजन युक्त उर्वरकों में से एक है। इस प्रकार जो है ऑप्शन तीन भी गलत है और सिर्फ इसमें जो है ऑप्शन एक सही है। ठीक है, तो कौन सा गलत है? ऑप्शन दो और तीन गलत है, यानी ऑप्शन बी। तो दोस्तों अगर अट्ठाईस क्वेश्चन की बात करें, इसमें क्या पूछा है, भारतीय कृषि में प्रयुक्त बीजों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन एक, गैर किसान पीओएस मशीन से खाद नहीं खरीद सकते। ऑप्शन दो, भारत में बीज अवसंरचना में स्वचालित मार्ग के तहत किसी भी एफडीआई की अनुमति नहीं है। ऑप्शन तीन, बीज प्रतिस्थापन दर इस बात की गणना है कि खेत में खेत में बजाय खेत में बजाए गए बीजों की तुलना में प्रमाणित बीजों के साथ कुल फसली क्षेत्र कितना हिस्सा बोया गया है। कौन सा कथन सही है? यानी seeds replacement rate is measure how much of the total cropped area was sown with the certified seeds comparison to firm saved seeds. ठीक है, तो इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन है, आप इसमें देख लीजिएगा अगर आपको ना समझ में आए। तो अगर बात करें इसमें ऑप्शन एक की, तो एक गलत है, क्योंकि केंद्र का कोई इनकार नहीं है इस नीति का पालन करता है, जहां गैर किसान सहित कोई भी पीओएस मशीन के माध्यम से किसी भी मात्रा में उर्वरक खरीद सकते हैं। तो इस प्रकार ये ऑप्शन गलत हो गया। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो गलत है, क्योंकि कृषि और सहयोग विभाग भारत में 2005 से गुणवत्ता वाले बीजों के उत्पादन और वितरण की सुविधाओं के विकास को सुदृढ़ करके सुदृढ़ीकरण की कार्यान्वयन एजेंसी है। भारत में बीज और बीज अवसंरचना के विकास के लिए स्वचालित मार्ग के तहत हंड्रेड परसेंट एफ डी I की अनुमति दी गई है। ठीक है, हंड्रेड परसेंट एफ डी I की अनुमति, इस प्रकार दो भी गलत है। तीन सही है। एस आर आर इस बात की गणना है कि खेत में बजाए गए बीजों की तुलना में प्रमाणित बीजों के साथ कुल फसली क्षेत्र कितना बोया गया है। अनुदान दरों की अच्छी गुणवत्ता वाले बीजों के वितरण के किसानों खेतों में बजाय बीजों के स्थान पर अगर देखेंगे प्रमाणित अच्छी गुणवत्ता वाले बीजों का उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है, जिससे बीज प्रतिस्थापन दर वृद्धि होगी और अंततः राज्य किसानों की उत्पादकता और उत्पादन आय में वृद्धि होगी। ठीक है, इस प्रकार इसमें कौन सही है? केवल तीन, ऑप्शन सी सही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन को देखिए। ट्वेंटी नाइन में क्या पूछा है? कृषि उपज विपणन समितियां यानी एपीएमसी के बारे में पूछा है, एपीएमसी मंडी के बारे में पूछा है। ऑप्शन एक, कृषि उपज विपणन समिति राज्य सरकारों के अधीन कार्य करती है। ऑप्शन दो, कोई भी राज्य सरकार अपने राज्य में एपीएमसी अधिनियम को समाप्त नहीं कर सकती। कौन सा कथन सही है? ठीक है, ऑप्शन एक तो सही है, ठीक है, ये राज्य सरकारों के अधीन काम करती हैं। ऑप्शन दो गलत है, क्योंकि 2006 में देखेंगे तो बिहार में एपीएमसी अधिनियम को समाप्त कर दिया गया। देश का पहला राज्य था जिसने निजी कंपनियों को किसानों को सीधे खरीद करने की सुविधा प्रदान कर दी गई। तो इस प्रकार देखेंगे ये गलत है। 2020 में कर्नाटक सरकार ने कर्नाटक कृषि उपज यानी एपीएमसी मंडी को विधेयक पारित किया, जो किसानों को एपीएमसी के हस्तक्षेप के बिना अपनी उपज के व्यापार करने का सक्षम बनाया। तो इस प्रकार दो राज्यों में देख रहे हैं तो ये खत्म ही हो गई, तो ये भी आ, कोई मुद्दा ही नहीं है, क्योंकि राज्य सरकार के अधीन है तो वो खत्म ही कर सकता है। इस प्रकार देखेंगे इसमें ऑप्शन एक सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखेंगे, उसमें क्या पूछा है? एमएसपी के बारे में इसमें पूछा है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस के बारे में पूछा है। ऑप्शन एक, फसल की उत्पादन लागत की गणना करते समय अवैतनिक पारिवारिक श्रम के मूल्य को शामिल नहीं किया जाता है। ऑप्शन दो है सी ए सी पी कोई भी क्षेत्र आधारित लागत अनुमान स्वयं नहीं करता है। ऑप्शन तीन कच्चे कपास, मूंग, कच्चे जूट, नारियल, सोयाबीन, भूसी वाले नारियल के लिए एमएसपी उपलब्ध है। इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? एमएसपी से रिलेटेड क्वेश्चन है। ऑप्शन एक देखें तो सी ए सी पी की बात करें तो राज्य और अखिल भारतीय दोनों औसत स्तरों पर प्रत्येक फसल के लिए तीन प्रकार की उत्पादन लागत का अनुमान लगाता है। ए टू किसान द्वारा सीधे सीधे बीज, उर्वरक, कीटनाशकों, किराए पर श्रम, पट्टे पर दी गई भूमि, ईंधन, सिंचाई आदि पर नगद और वस्तु के रूप में किए गए सभी भुगतान किए गए खर्चों को कवर करता है। A two A two plus F L, जिसमें A two plus F L शामिल है, जिसमें अवैतनिक पारिवारिक श्रम। और सी टू की बात करें, सी टू का एक आरोपित मूल्य है जो एक अधिक व्यापक लागत है। तो ये कुछ टेक्निकल टर्म है। इसके अलावा ये ऑप्शन जो है गलत है, यानी फसल के उत्पादन लागत गणना करते समय अवैतनिक श्रमिक को शामिल किया जाता है। ठीक है, जो A two plus F L के तहत। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो सही है, यानी सी एस सी पी कोई भी क्षेत्र आधारित लागत अनुमान स्वयं नहीं करता है। यह कृषि मंत्रालय और अर्थशास्त्र में अर्थशास्त्र और सांख्यिकी निदेशालय द्वारा प्रदान किए गए राज्यवार फसल विशिष्ट उत्पादन लागत अनुमानों का उपयोग करने के लिए अनुमान लगाता है। आमतौर पर तीन साल के अंतराल के साथ उत्पन्न होते हैं। तो सी एस सी पी जो होता है एक वस्तु के लिए एम एस पी की सिफारिश करते समय विभिन्न कारकों को विचार करता है, जिसमें खेती लागत भी शामिल है। ऑप्शन तीन की बात करें तो सी एस ए पी यानी कृषि लागत और मूल्य आयोग जो है बाईस अनिवार्य फसलों और गन्ने के लिए उचित लाभकारी मूल्य यानी एफ आर पी के लिए एम एस पी की सिफारिश करता है। फसलों की सूची की बात करें उसमें क्या क्या शामिल है तो धान, गेहूं, जौ, ज्वार, बाजरा, मक्का, रागी, चना, अरहर, तूर, मूंग, उड़द, मसूर, मूंगफली, रेपसीड, सरसों, तोरिया, सोयाबीन, सूरजमुखी, तो तिल, कुसुम, इस प्रकार का जो है गन्ना, इस प्रकार के इसमें बाईस फसलें शामिल की जाती हैं। तो इसमें जो है ऑप्शन तीन सही है। तो इसमें कौन सा सही है? केवल इसमें पूछा कौन सही है, दो और तीन सही है, ऑप्शन डी सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में देखिए क्या पूछा है, भारत में मछली उत्पादन के संदर्भ में पूछा है। हाल के वर्षों में कुछ मछली उत्पादन में अंतर्देशीय मत्स्य पालन का हिस्सा पचास प्रतिशत से अधिक है। ऑप्शन दो, भारत विश्व का सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश है। ऑप्शन तीन, साफरी प्रमाणन योजना जलीय कृषि उत्पादों से संबंधित है। कौन सा ऑप्शन गलत है? भारत में मछली उत्पादन संबंधित। ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक सही है कि हाल के वर्षों में देखेंगे तो अंतर्देशीय मत्स्य पालन का हिस्सा छियासठ दशमलव आठ एक परसेंट है। ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो गलत है, चीन दुनिया का सबसे बड़ा मछली उत्पादक है। ठीक है, ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन सही है। हाल ही में समुद्री उत्पाद निर्यात प्राधिकरण ने साफरी नामक जलीय कृषि उत्पाद के लिए प्रमाणन योजना विकसित की है। तो इस प्रकार इसमें कौन सही, एक और तीन सही है, कौन सा गलत पूछा है ना, तो ऑप्शन सी इसमें है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में देखिए, भारत में कृषि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन एक, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का उद्देश्य फसल की कटाई के बाद दस परसेंट तक की कमी करना। ऑप्शन दो, कड़ाके के ठंड में कपास के पौधे वृद्धि के लिए हानिकारक होती है। ऑप्शन टी, टिश्यू कल्चर से तैयार सेटिंग्स का उपयोग करके गन्ने की खेती की जा सकती है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन जो है आपको सही ये बताना है। ऑप्शन एक की बात करें दोस्तों तो ये प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की बात करें तो इसमें क्या प्रावधान है। आत्मनिर्भर भारत अभियान के एक भाग के रूप में देश में मत्स्य पालन जो है क्षेत्र केंद्रित और सतत विकास की एक प्रमुख योजना है। इसका लक्ष्य है कि सात सत्तर लाख टन मछली उत्पादन में वृद्धि और दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक मत्स्य निर्यात आय को लगभग एक लाख करोड़ रुपए तक बढ़ाना, मछुआरों किसानों मछली किसानों की आय दोगुना करना, कटाई के बाद के नुकसान को 20 से 25 प्रतिशत तक कम करना, लगभग दस सॉरी मत्स्य पालन क्षेत्र असंबद्ध गतिविधियों के अतिरिक्त 55 लाख प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से लाभकारी रोजगार जो है कि अवसर पैदा करना। तो ये प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के कुछ जो है कारण हैं। इस प्रकार देखेंगे ये भी सही है। ऑप्शन दो की बात करें तो ये भी सही है। कपास की फसली की प्रकृति क्या होती है, कपास कहाँ होता है, उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्र में होता है। इसके लिए क्लाइमेट चाहिए उपोष्णकटिबंधीय। इसे क्या लंबी ठंड से मुक्त यानी पाला रहित अवधि की जो है देखेंगे टाइम चाहिए, जो बहुत अधिक गर्मी और भरपूर धूप की आवश्यकता होती है, या गर्म और आर्द्र जलवायु के तर, की क्लाइमेट चाहिए इसको। मिट्टी के तापमान की बात करें लगभग पंद्रह डिग्री सेल्सियस से कम होना चाहिए। कपास के बीजों का अंकुरण दर कम होता है। सक्रिय वृद्धि के दौरान आदर्श हवा का तापमान सत्तर मतलब इक्कीस से सैंतीस डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। तो इस प्रकार ये भी सही है। टिश्यू कल्चर की बात कर लेते हैं तो गन्ना एक वानस्पतिक रूप से प्रचारित फसल है। उपयोग की जाने वाली बीज सामग्री स्टेम कटिंग है, जिन्हें स्टेम के रूप में जाना जाता है। प्रत्येक में से एक या कई कलियां अंकुरित हो सकती हैं। स्वास्थ्य बीज जो स्वस्थ बीज का उपयोग गन्ने की फसल की खेती का एक महत्वपूर्ण पहलू है, क्योंकि गन्ने के अधिकांश रोग बीज जनित होते हैं। इस प्रकार जो है देखेंगे ऑप्शन तीन भी सही है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन पूछा है सही है, तो ऑप्शन डी एक दो तीन तीनों सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं क्या पूछा है इसमें। थर्टी थ्री में कृषि वानिकी के संबंध में पूछा है, ठीक है, एग्रोफॉरेस्ट्री के संदर्भ में जो आपको विचार करना है। ऑप्शन एक, यह व्यक्तिगत रूप से नहीं बल्कि एक प्रणाली के रूप में फसलों, पशुधन और पेड़ों के एकीकृत प्रबंधन है। ऑप्शन दो, यह लुप्त प्राय प्रजातियों के जर्म प्लाजा जर्म प्लाज्म को संरक्षित करने में मदद करता है। इसमें कौन सा ऑप्शन गलत है?
ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक जो है सही है। कृषि वानिकी का अर्थ अगर बताएं क्या होता है, कृषि और वृक्षों का संयोजन, यानी एग्रीकल्चर के साथ अगर जहाँ खेती हो रही है उसके साथ उसके किनारे किनारे अगर देखेंगे वृक्षों का, वृक्षों को भी लगाना एक कृषि वानिकी के अंतर्गत। यह एक भूमि प्रबंधन का दृष्टिकोण है, यानी लैंड मैनेजमेंट के कई लाभों को प्राप्त करने का पारंपरिक फसल और पशुधन उद्यमों को पेड़ों और झाड़ियों को इच्छानुसार एकीकरण को केंद्रित करता है। तो इस प्रकार एक ऑप्शन सही है। दो की बात करें तो दो भी सही है। कृषि वानिकी सिस्टम की कई प्रकार की पर्यावरणीय सेवाएं प्रदान करता है। अगर उदाहरण के लिए बात करें तो इसमें क्या होता है, वे मिट्टी की उर्वरता में सुधार कर सकते हैं, फसलों और पशुओं को हवा से बचाते हैं, अविनाश आवास जो होता है विनाश को रोक सकते हैं, खराब भूमि बहाल कर सकते हैं, जल के संरक्षण में सुधार करते हैं, कीटों को सीमित कर सकते हैं। तो इस प्रकार के जैव विविधता के नुकसान को रोकने, लुप्त प्राय जर्म प्लाज्म को संवेदनशील प्रजातियों को संरक्षित करने में भी सहायता करता है। तो इस प्रकार इसमें कौन सा गलत है, इसमें तो कोई भी गलत नहीं, ना तो एक ना तो दो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में देखिए क्या पूछा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो चलिए विचार कर लेते हैं। ऑप्शन एक की बात कर रहा है, इसमें फास्फोरस एक आवश्यक पोषक तत्व है जो पौधे की जड़ के विकास में सहायता करता है। ऑप्शन दो, वर्टिकल फार्मिंग में हाइड्रोपोनिक्स, एक्वापोनिक्स और एरोपोनिक्स जैसी तकनीक का उपयोग होता है। ऑप्शन तीन, एक वर्ष में क्रमबद्ध रूप से भूमि के एक टुकड़े में दो या दो से अधिक फसलें उगाना अंतर फसल कहलाता है। ठीक है, तो इसमें जो है कौन सा ऑप्शन सही है। अगर बात करें ऑप्शन एक की, फास्फोरस, जो फास्फोरस होता है वो पौधे के विकास के लिए महत्वपूर्ण होता है और हर जीवित पौधे की कोशिका में पाया जाता है। ऊर्जा ट्रांसफर के लिए प्रकाश संश्लेषण, शर्करा और स्टार्च में परिवर्तन और पौधे के भीतर पोषक तत्वों के संचालन और आनुवंशिकी विशेषताओं को एक पीढ़ी से अलग करने तक स्थानांतरित करने सहित कई प्रमुख संयंत्र कार्यों को शामिल किया जाता है। ठीक है, तो ये ऑप्शन जो है सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में ऑप्शन एक सही है। ठीक है, ऑप्शन दो की बात करें, दो भी सही है। ठीक है, जो वर्टिकल फार्मिंग होती है जहाँ पर लैंड कम है, जैसे जापान जैसे देश में, वहाँ पे एक पहाड़ी है, लैंड कम है, जनसंख्या भी ज़्यादा है, तो वहाँ पे जो है वर्टिकल फार्मिंग होती है ग्रीन हाउस गैस के अंदर। ठीक है, तो उससे जो है क्या कहते हैं, ऊर्ध्वाधर खेती कहते हैं या फिर हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं, जो उसमें क्या क्या मिट्टी की जरूरत नहीं होती है, उसमें जो है पाइप में क्या पानी के द्वारा ही होता है, एक्वापोनिक्स होता है, एरोपोनिक्स होता है, कई प्रकार के ये सब कल्चर है जिसमें मिट्टी जो है कि आवश्यकता नहीं होती है। तो इस प्रकार जो है ऑप्शन दो भी सही है। ऑप्शन तीन गलत है, यानी इंटरक्रॉपिंग दो या दो से अधिक फसलों के निकटता से उगाने के अभ्यास के लिए एक सर्वव्यापी शब्द है। एक ही पंक्ति या क्यारी में बात करें तो पट्टियों के माध्यम से जैविक अन्योन्य क्रिया के लिए काफ़ी नज़दीक है। इंटरक्रॉपिंग योजना एक उदाहरण है, एक ऐसी फसल लगाना जिसकी जड़ें गहरी हों और दूसरा इसमें उथली जड़ें हों। ठीक है, तो ये इंटरक्रॉपिंग का है। तो इस प्रकार ये गलत है, यानी इसमें सही पूछा है एक और दो सही है। ठीक है, ऑप्शन सी सही है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को देखते हैं। बरानी खेती के बारे में पूछा है, यानी रेनफेड फार्मिंग के बारे में पूछा है, तो विचार करना है। भारत में, भारत की बात करें तो भारत विश्व के वर्षा आधारित कृषि प्रधान देशों के में प्रथम स्थान पर है। ऑप्शन दो, वर्षा सिंचित क्षेत्रों में एंटीसोल पाए जाते हैं। इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? बरानी खेती के बारे में ये पूछा है। तो अगर भारत अपने कुल फसल क्षेत्र की बात करें तो छियासठ परसेंट के साथ दुनिया के वर्षा आधारित कृषि देशों में पहले स्थान पर है। वर्षा आधारित कृषि सड़सठ प्रतिशत शुद्ध बोया गया क्षेत्र, जिसमें चौवालीस प्रतिशत खाद्यान्न का योगदान है और चालीस प्रतिशत जनसंख्या का समर्थन है। ठीक है, इस प्रकार ऑप्शन एक सही। ऑप्शन दो जो है एंटीसोल्स की बात करें तो ऐसी मिट्टी जो क्षितिज यानी परतों की अनुपस्थित या लगभग अनुपस्थित को परिभाषित करती है, जो स्पष्ट रूप से मिट्टी बनाने की प्रक्रिया को दर्शाती है। तो इस प्रकार ऑप्शन दो भी सही है। ठीक है, तो इसमें एक और दो दोनों सही है। तो इस मिट्टी की बात करें तो सभी संस्तरों पर रेतीले हो, होते हैं, तो कुछ शुष्क और अर्धशुष्क जलवायु के सिंचित क्षेत्रों में भी पाई जाती है। ये है वर्टिकल फार्मिंग, एक्वा फार्मिंग जो भी कह लीजिए, एक्वाफोनिक्स, हाइड्रोफोनिक्स, ठीक है, और ये नॉर्मल किसी जैसे होती है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की। वित्तीय वर्ष, ध्यान रखिएगा कब पूछा है, वित्तीय वर्ष 2020 में, फाइनेंशियल ईयर 2020 में भारत का शुद्ध घरेलू उत्पाद पिछले वर्ष के 170 ट्रिलियन रुपए के तुलना में 180 ट्रिलियन भारतीय रुपए अधिक था, जो एक बड़ी छलांग है। तो एनडीपी यानी शुद्ध घरेलू उत्पाद की बात करें तो के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार किया। यह जीडीपी की गणना के दौरान मूल्य मूल्य ह्रास यानी के मूल्यों को जोड़ने के बाद प्राप्त की जाती है। ऑप्शन दो, किसी अर्थव्यवस्था के शुद्ध घरेलू उत्पाद का मूल्य हमेशा उसी वर्ष के सकल घरेलू उत्पाद के मूल्य से अधिक होता है। ऑप्शन तीन, शुद्ध घरेलू उत्पाद की गणना का उपयोग केवल घरेलू उद्देश्यों के लिए किया जाता है। तो आप इसमें गलत उत्तर आपको बताना है जो शुद्ध घरेलू उत्पाद के संदर्भ में आपको पूछा गया है। ऑप्शन एक की बात करें तो ऑप्शन एक गलत है, क्योंकि शुद्ध घरेलू उत्पाद यानी नेट डोमेस्टिक जो प्रोडक्शन होता है कि गणना अगर सकल घरेलू उत्पाद में मूल्य ह्रास के मूल्य भार को समायोजित करने के पश्चात की जाती है। यह मूल रूप से सकल घरेलू उत्पाद का शुद्ध रूप है, अर्थात सकल घरेलू उत्पाद में से मूल्य ह्रास के कुल मूल्य का घटाव किया जाए तो जो वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के दौरान समाप्ति संपत्ति में हुआ था वो होता है। यानी एनडीपी जो होता है, एनडीपी बराबर जीडीपी माइनस मूल्य ह्रास, ठीक है।
तो इस प्रकार देखेंगे ये ऑप्शन गलत है। एनडीपी पूछ रहा है ना, एनडीपी में जीडीपी माना मूल्य ह्रास की बात कर रहा है। ऑप्शन दो की बात करें, ऑप्शन दो भी गलत है, ठीक है। यानी एक अर्थव्यवस्था में एनडीपी हमेशा उसी वर्ष के जीडीपी से कम होना चाहिए, क्योंकि मूल्य ह्रास को शून्य करने का कोई तरीका नहीं होता। लेकिन अगर बात करें तो जो मानव जाति ने इस क्षेत्र में विकास के माध्यम से बहुत प्रगति की है, जैसे बॉल बेयरिंग, लुब्रिकेट्स आदि के सभी प्रकार के मूल्य ह्रास के स्तर को कम करने के लिए नवाचार किया गया है। यानी आपको एक बात ध्यान रखना है, एनडीपी हमेशा उसी वर्ष के जीडीपी से कम होना चाहिए, क्योंकि मूल्य ह्रास शून्य करने का कोई तरीका नहीं है, तो ये भी गलत है, उसी वर्ष से कम होता है, कम होना चाहिए। ऑप्शन तीन की बात करें, ऑप्शन तीन सही, यानी एनडीपी की अवधारणा विभिन्न उपयोगों नीचे दिए गए हैं, जैसे केवल घरेलू उपयोग के लिए अर्थव्यवस्था को मूल्य ह्रास के कारण हुए नुकसान के ऐतिहासिक स्थिति को समझने हेतु, तुलनात्मक अवधि में एनडीपी का उद्योग व्यापार में मूल्य ह्रास के क्षेत्रीय स्थिति को समझने हेतु, इसके अलावा अनुसंधान और विकास क्षेत्र में अर्थव्यवस्था की उपलब्धियों को दिखाने के लिए जिन्हें ऐतिहासिक जिन्होंने ऐतिहासिक समय अवधि में मूल्य ह्रास स्तर को काटने में कोशिश की है। तो इस प्रकार देखेंगे इसमें कौन सा ऑप्शन गलत है, तो इसमें एक और दो गलत है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की बात करें, ये कुछ फार्मूला है, आप देख लीजिए। जीडीपी का फार्मूला है, रियल जीडीपी का फार्मूला है, नॉमिनल जीडीपी का फार्मूला है, और ग्रॉस डोमेस्टिक जीडीपी किस पे किस पे मापा जाता है, कौन कौन से मेथड हैं उसके देख लीजिए, मेथड के बारे में दिया गया है। थर्टी सेवन में दिया गया है, थर्टी सेवन में क्या दिया गया है, कुछ कथन दिए गए हैं उसको देखते हैं। तो थर्टी सेवन में पूछा गया है, या किसी दिए गए वित्तीय वर्ष में देश के नागरिकों द्वारा उत्पादित सभी तैयार वस्तुओं और सेवाओं का कुल मूल्य है, चाहे उनका स्थान कुछ भी हो। यह परिभाषा संदर्भित करती है, यानी इन चारों में से किसी परिभाषा दी गई है, उसमें बताना है आपको किसकी परिभाषा दी गई है, ठीक है। तो आपने अगर जीएनपी पढ़ा होगा, ठीक है, तो यानी अगर सकल राष्ट्रीय उत्पाद के बारे में पढ़ा होगा, जीएनपी के बारे में, तो यह किसी देश के नागरिकों द्वारा किसी दिए गए वित्तीय वर्ष में उत्पादित सभी तैयार वस्तुओं और सेवाओं का कुल मूल्य है, चाहे उनका स्थान कुछ भी हो। जीएनपी घरेलू और विदेशी स्थित के व्यवसायों द्वारा उत्पन्न उत्पादन को भी मापता है, ठीक है। जीएनपी जो होता है किसी देश की विदेश से आय के साथ जोड़ा गया सकल घरेलू उत्पाद है, या एक अर्थव्यवस्था की सीमा पार आर्थिक गतिविधियों को भी ध्यान रखता है। ऑप्शन ए की बात करें, जो एनएनपी है, नेट नेशनल इनकम की बात कर रहा है, तो नेट नेशनल इनकम की परिभाषा क्या होती है? नेट नेशनल इनकम की परिभाषा होती है, अगर कैसे निकालना हो तो जीएनपी माइनस जो मूल्य ह्रास होता है, ठीक है। इसके अलावा एनडीपी की बात करें, एनडीपी अभी मैंने बताई, एनडीपी की बात करें तो एनडीपी के बारे में भी ऊपर बता ही दिया। जीडीपी, जीडीपी की परिभाषा दी गई है, यानी इसका संबंध जो है आपको जीएनपी से है। जीडीपी क्या होता है? एक वर्ष की अवधि के दौरान किसी राष्ट्र की सीमा के भीतर, राष्ट्र की सीमा के भीतर, ध्यान रखिएगा, जीडीपी जो है राष्ट्र की सीमा के भीतर, ये राष्ट्र की सीमा और सीमा पार की बात भी करता है, के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य। और भारत के लिए यह एक वर्ष यानी एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक की इसकी गणना की जाती है। इसकी गणना राष्ट्रीय निजी खपत, सकल निवेशी खर्चों, व्यापार संतुलन को जोड़कर भी की जाती है जीडीपी की। ठीक है, इस प्रकार इसमें ऑप्शन डी सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की बात करते हैं तो नेशनल इनकम जो जो है अलग अलग, जैसे जीडीपी, एनडीपी, जीएनपी, एनएनपी, उसकी परिभाषा दी गई, आप यहाँ से देख सकते हैं। थर्टी एट की बात करें, इसमें जो है निम्न में से कौन सा कथन शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद यानी एनएनपी को उचित रूप से वर्णन करता है। ऑप्शन ए दिया गया है, यह मूल्य ह्रास के मूल्य के भार को समायोजित करने के बाद गणना की गई जीडीपी है, या मूल्य के रूप में मूल रूप से सकल घरेलू उत्पाद का शुद्ध रूप है। ऑप्शन बी है, यह सकल राष्ट्रीय उत्पाद के मूल्य ह्रास की कटौती के बाद गणना किया गया उत्पाद है। ऑप्शन सी है, यह एक वर्ष की अवधि के दौरान किसी राष्ट्र की सीमा के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं सेवाओं का मूल्य है। ऑप्शन डी है, यह किसी दिए गए वित्तीय वर्ष के दौरान नागरिकों द्वारा उत्पादित सभी तैयार वस्तुओं सेवाओं का कुल मूल्य है। तो एनएनपी के बारे में आपको बताना है। तो इसमें देखेंगे एनएनपी जो है यह सकल राष्ट्रीय उत्पाद से मूल्य ह्रास की कटौती के बाद गणना का किया गया उत्पाद है। ठीक है, यानी एनएनपी जो होता है, अभी मैंने बताया एनएनपी जो होता है वो जीएनपी माइनस मूल्य ह्रास होता है। ठीक है, या बात करें एनएनपी बराबर क्या होता है, एनएनपी बराबर होता है जीडीपी प्लस विदेशों से अर्जित आय, ठीक है, फॉरेन इनकम की बात कर रहा है, माइनस जो मूल्य ह्रास होता है। तो ये दो फार्मूले हैं, यानी इसका संबंध ऑप्शन बी से है। बाकी एनएनपी जीडीपी क्या होता है इसकी परिभाषा हमने दे ही दी गई है, फार्मूला वो आप देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की बात करें, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। ऑप्शन एक, उत्पादन में बाजार लागत, किराए, बिजली और ऋण के ब्याज पर खर्च की गई लागत है। ऑप्शन दो, उत्पादन में कारक लागत अर्थव्यवस्था में अप्रत्यक्ष कर दरों में विभिन्न कारकों पर खर्च की जाती है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन गलत है? ठीक है, इसमें गलत कथन आपको बताना है। अगर लागत क्या होती है, लागत के बारे में बात करें दोस्तों तो एक अर्थव्यवस्था की आय यानी उसके कुल उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं की मूल्य की गणना या तो कारक लागत या बाजार लागत पर की जा सकती है। उनके बीच का उनके बीच एक अंतर होता है। सामान्य तौर पर उन्हें कारक मूल्य और बाजार मूल्य भी कहा जाता है। भारत आधिकारिक तौर पर कारक लागत पर अपनी राष्ट्रीय आय की गणना करता है। जनवरी 2015 की बात करें तो सीएसओ ने बाजार मूल्य यानी बाजार लागत पर इसकी गणना करने के लिए एक रुख दिया था। ऑप्शन एक गलत है। ठीक है, ऑप्शन दो की बात करें तो ऑप्शन दो भी गलत है। कारक लागत की बात करें, एक और बता दें आपको, कारक लागत वह इनपुट लागत है जिसे उत्पादक को कुछ उत्पादन की प्रक्रिया में उठाना पड़ता है, जैसे पूंजी लागत यानी ऋण पर ब्याज, कच्चा माल, श्रम, किराया, बिजली। ठीक है, ऑप्शन दो गलत है। उत्पादन की कारक लागत में अप्रत्यक्ष करों को जोड़ने के बाद बाजार लागत निकाली जाती है। इसका मतलब यह है कि वह लागत जिस पर माल बाजार तक पहुंचता है, यानी शोरूम तक, देखेंगे शोरूम तक पहुंचता है, यानी से शोरूम तक पहुंचने क्या सेंट वैट, केंद्रीय उत्पाद शुल्क, सीएसटी उत्पादकों द्वारा भारत, भारत के केंद्र सरकार द्वारा भुगतान किया जाता है। इसे एक्स फैक्ट्री प्राइस भी के रूप में जाना जाता है। तो इसमें जो है ऑप्शन सी जो है यानी एक और दो दोनों गलत है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी की बात करें तो फैक्ट्री कॉस्ट कैसे निर्धारित होती है, इसमें क्या क्या शामिल होता है, लैंड, लेबर, कैपिटल एंड जो है एंटरप्राइजेज, ठीक है, प्रोडक्शन को बनाने में कौन कौन से कॉस्ट, ठीक है। इसके अलावा मार्केट प्राइस की बात करें, मार्केट प्राइस फार्मूला क्या है, cost production market price plus premium, जो भी उसका होता है, ये आपको फार्मूला है, ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी की बात करें, भारत अपनी राष्ट्रीय आय की गणना स्थिर कीमतों पर करता है, जबकि विकसित राष्ट्र इसकी गणना चालू कीमतों पर करते हैं। निम्न कारणों चालू कीमतों पर निम्न कारणों से करते हैं। ऑप्शन एक, उसमें कारण पूछा है क्यों चालू कीमतों पर करते हैं। ऑप्शन एक, पूर्ववर्ती योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग के आने के बाद इसके द्वारा गणना मापदंड में परिवर्तन किया गया। ऑप्शन बी, चालू कीमतों पर राष्ट्रीय आय की गणना मुद्रास्फीति मूल्य शामिल नहीं है। ऑप्शन सी, मुद्रास्फीति जो आय गणना का एक प्रमुख हिस्सा है, निरंतर मूल्य गणना समायोजित किया जाता है। ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। तो इसमें बताना है भारत अपनी राष्ट्रीय आय यानी नेशनल इनकम गणना स्थिर कीमतों पर करता है, जबकि विकसित राष्ट्र इसकी गणना चालू कीमतों पर करते हैं। इसमें कारण क्या है, ठीक है, भारत में जो अपनी आय की गणना करता है। तो इसमें अगर बात करें तो इसमें जो है ऑप्शन सी सही है, यानी इन्फ्लेशन जो आय गणना एक प्रमुख हिस्सा है वह निरंतर मूल्य गणना में समायोजित किया जाता है। यानी अगर बात करें भारत अपनी नेशनल इनकम की गणना स्थिर कीमतों पर करता है, ऐसा ही अन्य विकासशील अर्थव्यवस्थाओं द्वारा भी किया जाता है, जबकि जो विकसित राष्ट्र हैं चालू कीमतों पर इसकी गणना करते हैं। हालांकि जो सांख्यिकी उद्देश्यों के लिए सीएसओ मौजूदा कीमतों पर राष्ट्रीय आय के आंकड़े भी जारी करता है। मूल रूप से बात करें तो इन्फ्लेशन अपने स्तर पर स्थिरता के कारण भारत में नीति निर्माण एक चुनौतीपूर्ण पहलू रही है। स्थिर मूल्य पर राष्ट्रीय आय एक वर्ष में किसी देश के सामान्य निवासियों द्वारा एक वर्ष में सामान्य किसी देश के सामान्य निवासियों द्वारा अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का धन मूल्य जिसे आधार वर्ष मूल्य पर मापा जाता है। आधार वर्ष की बात करें, आधार वर्ष क्या होता है? आधार वर्ष होता है एक सामान्य वर्ष जो मूल्य में उतार चढ़ाव यानी इन्फ्लेशन से मुक्त होता है, इसे बेस ईयर मान लिया जाता है। ठीक है, वर् तो इस प्रकार हो जाएगा। वर्तमान मूल्य पर राष्ट्रीय आय की बात करें तो किसी देश के सामान्य निवासियों द्वारा एक वर्ष में उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का जो मुद्रा मूल्य होता है जिसे मुद्रा मुद्रास्फीति मूल्य समायोजित किए बिना चालू वर्ष की कीमतों पर मापा जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार देखेंगे इसमें ऑप्शन सी सही है। अगर आय के महत्वपूर्ण पहलू की बात करें, जिसमें नॉमिनल आय की बात करें, नॉमिनल आय क्या होती है? किसी के हाथ में प्रतिदिन या प्रतिमाह मिलने वाली मजदूरी और नॉमिनल आय होती है। वास्तविक आय की बात करें तो वास्तविक क्या होती है? यह नाम मात्र आय माइनस मुद्रास्फीति की वर्तमान दर को घटाकर प्रतिशत के रूप में समायोजित किया जाता है। ठीक है, डिस्पोजेबल आय क्या होती है? मजदूरी का शुद्ध हिस्सा उपयोग करने के लिए एक स्वतंत्र है जो डेटा की आवश्यकता के आधार पर वास्तविक और नाममात्र आय के अप्रत्यक्ष करों की कटौती करता है। तो इस प्रकार कुल मिलाकर इसमें ऑप्शन सी सही है। तो दोस्तों ये रहा हमारा पार्ट टू। इसके अलावा नेशनल इनकम फार्मूला है, ये आप देख लीजिएगा कैसे कैसे बताया, हमने बता ही दिया है। तो दोस्तों ये रहा हमारा पार्ट टू, इसकी आपको पीडीएफ हमारे telegram चैनल पर मिल जाएगी, आप यहाँ से स्कैन कर सकते हैं या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। अगर आपको लेक्चर थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो टेस्ट, तो आप चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कोई भी हो आप कमेंट बॉक्स में कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में आप जो है कर सकते हैं, या हमारे नंबर पर आप जो है telegram पर मैसेज कर सकते हैं। और thanks for watching, stay tune, अपने हेल्थ का ध्यान रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट टेस्ट में।